bpsc tier three का नया एग्जाम डेट घोषित कर दिया गया है। बता दें, bpsc ने तीसरे चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा की तिथि में एक बार फिर से बदलाव किया है। अब परीक्षा 19 से 22 जुलाई के बीच होगी। अतिथि शिक्षकों की ओर से काफी आवेदन आए हैं। bpsc tier three exam date. Bihar लोक सेवा आयोग ने तीसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा की तिथि जो ऐलान की है, और वहीं बता दें कि 10 जून यानी कि अतिथि शिक्षकों को आवेदन का मौका 4 जून से लेकर 10 जून तक दिया गया था। इसमें काफी संख्या में आवेदन किया गया है। इसके पहले आयोग ने 27 से 29 जून तक परीक्षा लेने के लिए सभी जिलों के डीएम को पत्र भेजा था। अभी तक तीसरे चरण, जी हाँ, अभी तक तीसरे चरण की नियुक्ति परीक्षा में तीन बार तिथि में बदलाव किया गया है। मार्च में परीक्षा का पेपर लीक हुआ था, इसके बाद से रद्द परीक्षा को कराने में लेकर काफी परेशानी और इस बार अतिथि शिक्षकों की वजह से तिथि में बदलाव हुआ है। बिहार शिक्षा विभाग एवं अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण विभाग के अंतर्गत टीआरई 3.0 में अतिथि शिक्षकों के लिए भी आवेदन का पोर्टल हाल ही में खोला गया था। 10 जून तक आवेदन का मौका दिया गया था। जिस तरीके से लगातार bpsc tier three की परीक्षा को लेकर मार्च में जो परीक्षा हुई थी, उसके बाद जो परीक्षा रद्द हुई पेपर लीक होने के कारण, उसके बाद से लगातार परीक्षा का नया डेट पर नया डेट आ रहा है। वैसे में इस बार अतिथि शिक्षकों यानी कि गेस्ट टीचर लगातार प्रोटेस्ट कर रहे थे। उनकी मांग थी कि हमें भी bpsc वाले में मौका मिलना चाहिए, जिसको लेकर इस बार की परीक्षा का डेट आगे बढ़ाया गया है और उनका आवेदन काफी संख्या में आवेदन किया गया है। लेकिन जहाँ जुलाई में एग्जाम है, जिसको लेकर काफी तैयारी और इस बार पूरे जहां पेपर मार्च में लीक हो गए थे, लेकिन इस बार पूरे सख्त से परीक्षा होगा। और वहीं बता दें, जब महागठबंधन की सरकार थी, महागठबंधन की सरकार में जिस तरीके से तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार साथ में थे और उस वक्त दो चरणों की नियुक्ति हो गई थी और नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी तरह समाप्त होकर ज्वाइन भी कर लिए थे। लेकिन जैसे ही एनडीए की सरकार Bihar में बनती है, यानी कि नीतीश कुमार एनडीए के साथ आकर मिलते हैं और उसके बाद लगातार जो पेपर लीक के मामले वो सामने आते हैं, लगातार परीक्षा का डेट पर डेट आगे बढ़ रहा है। लेकिन इस पर आखिर क्या इस बार एक बार फिर से तेजस्वी यादव कुछ कहेंगे, ये देखना होगा, क्योंकि लगातार जिस तरीके से कटाक्ष कर रहे थे कि हमारी सरकार में इतनी जल्दी नियुक्ति हो गई और कोई भी धांधली नहीं हुआ, ना एडमिट कार्ड में आंसर सीट मिलता था, लेकिन इस बार की जो ऐसे ही एनडीए की सरकार यानी कि डबल इंजन की सरकार में पेपर लीक का मामला ज्यादा आ रहा। लेकिन देखना होगा कि इस बार परीक्षा जो होगी कदाचार एकदम होगी या फिर से एक बार पेपर लीक होगा। फिलहाल इतना ही, देखते रहे deswanews. धन्यवाद।